दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे most common daily use word for what. आज इस वीडियो में देखेंगे हम for what का हिंदी अर्थ और इससे बने कुछ कॉमन सेंटेंसेस, जैसे thanks for what, sorry for what जैसे सभी सेंटेंसेस। तो आइए देखते हैं for what का क्या अर्थ होता है। दोस्तों, for what का अर्थ होता है किस लिए, क्यों, किस कारण से, किस वजह से, किसके लिए, जिसके लिए, उसके लिए। तो दोस्तों, फॉर और व्हाट दोनों में अलग अलग, जैसे फॉर का क्या मतलब होता है और व्हाट का क्या मतलब होता है। फॉर का मतलब होता है के लिए, के कारण, बदले में, विषय में। और व्हाट का मतलब होता है क्या, जो, जो वस्तु, किस, कौन सा, कैसा, कितना, कौन, जो कुछ। तो आइए देखते हैं दोस्तों कुछ सेंटेंसेस जो कि for what से बने हुए हैं। तो for what did you come here, तुम यहां किस लिए आए हो। For what did you come here, तुम यहां किस लिए आए हो। I am sorry for what I have done, मैंने जो भी किया है उसके लिए मुझे खेद है। अगला वाला सेंटेंस है दोस्तों, for what reason you went there, आप किस कारण से वहां गए थे। इसके अलावा जो मोस्ट कॉमन यूज में आते हैं सेंटेंस वो है thanks for what, किसके लिए धन्यवाद। जब भी हम कहना चाहते हैं कि धन्यवाद किसके लिए तुमने दिया है तो कह सकते हैं कि thanks for what. अगला वाला है सॉरी for what, खेद किसके लिए। For what dear, किसके लिए जी। अगर हम पोलाइटली वे में कह सकते हैं कि for what dear, किसके लिए जी। अगला वाला सेंटेंस है बट for what, लेकिन किसके लिए। For what purpose, किस उद्देश्य के लिए। हम कहते हैं ना कि किस उद्देश्य के लिए यार, for what purpose. अगला वाला सेंटेंस देख ले दोस्तों, for what it's worth, हालांकि इसकी कीमत के बारे में निश्चित नहीं हूं। तो दोस्तों ये था सब कुछ for what के बारे में। तो आशा करता हूं कि इस वीडियो में आपको for what की सारी जानकारी मिल गई है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर लाइक करें, इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। मिलते हैं हमारे अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।